नमस्कार, Bihar Tak में आपका स्वागत है और मैं हूं सुजीत। मंत्रिमंडल का गठन हुए दो दिन से ज्यादा का वक्त बीत चुका है, लेकिन अभी तक मंत्रियों के बीच विभागों का बंटवारा नहीं हुआ है, जिसको लेकर चर्चाएं चल रही हैं। चर्चाओं का बाजार गर्म है कि आखिर क्या वजह है कि इतने दिनों बाद भी मंत्रियों में विभागों का बंटवारा नहीं हुआ। अब देखिए, 28 जनवरी को nitish kumar समेत 9 मंत्रियों ने शपथ ली। 29 जनवरी को कैबिनेट की बैठक भी हो गई और आज है 30 जनवरी, पर अभी तक मंत्रियों के बीच विभागों का बंटवारा नहीं हुआ है, जिसको लेकर मीडिया में तरह-तरह की चर्चाएं चल रही हैं। हालांकि पहले का इतिहास अगर देखा जाए तो अक्सर ये देखा गया है कि जिस दिन मंत्रिमंडल का गठन होता है उस दिन, उसी दिन शाम को, अ, विभागों का बंटवारा भी हो जाता है मंत्रियों के बीच, या फिर अगले दिन कैबिनेट की बैठक के बाद तो निश्चित तौर पर विभागों का बंटवारा हो जाता है। 1990 में चाहे लालू प्रसाद यादव ने अपने मंत्रिमंडल का गठन किया हो, या फिर 2000 में केवल 7 दिनों के लिए जब nitish kumar बिहार के मुख्यमंत्री बने थे और केवल 3 मंत्रियों ने शपथ ली थी, उसमें भी विभागों का बंटवारा हो गया था। पर क्या वजह है कि इस बार नहीं हो रहा है, ये बड़ा सवाल है। अब देखिए, 2020 की हम बात करें तो आपको याद होगा कि 2020 में 16 नवंबर 2020 को मंत्रिमंडल का गठन हुआ और 14 मंत्रियों ने शपथ ली और उसी दिन शाम तक 14 मंत्रियों के विभागों का बंटवारा हो गया था। उसमें मेवालाल चौधरी, जो कि अब स्वर्गीय हो गए हैं, शिक्षा मंत्री थे, हालांकि वो बहुत दिनों तक शिक्षा मंत्री नहीं रह पाए थे, उनको इस्तीफा देना पड़ा था। पर मंत्रिमंडल का विस्तार जो हुआ वो 9 फरवरी 2021 को हुआ, यानी कि 3 महीने के बाद 17 मंत्रियों को शपथ दिलाई गई, जिसमें शाहनवाज हुसैन उद्योग मंत्री बने थे, संजय झा जल संसाधन मंत्री बने थे।
अब देखिए कि जो 16 नवंबर 2020 को मंत्रिमंडल का गठन हुआ, उसमें विभागों का बंटवारा हो गया था, एक एक मंत्री को दो दो तीन तीन विभाग दिए गए थे। लेकिन जब उसके बाद मंत्रिमंडल का विस्तार होता है 9 फरवरी 2021 को, तो उन्हीं मंत्रियों को जो प्रभार दिया गया था उनसे लेकर नए मंत्रियों को विभाग का मंत्री बनाया गया। तो ये परंपरा चली आ रही है। पर इस बार क्या हुआ है कि मंत्रिमंडल का गठन हो गया, मुख्यमंत्री के अलावा आठ मंत्रियों ने शपथ ली, लेकिन विभागों का बंटवारा नहीं हुआ है। तो इसके पीछे की वजह जो बताई जा रही है वो ये है कि जल्दी ही बिहार में मंत्रिमंडल का विस्तार होने वाला है। देखिए, चुनाव में, लोकसभा के चुनाव में अब ज्यादा वक्त नहीं है और बजट सत्र भी शुरू होने वाला है बिहार विधानसभा का। तो ऐसे में आप पिछली बार की तरह तीन महीने तक चीजों को नहीं टाल सकते, मंत्रिमंडल विस्तार को नहीं टाल सकते हैं। ये दो चार दिनों में ही मंत्रिमंडल का विस्तार करना होगा ताकि बजट सत्र में माकूल जवाब मंत्रियों की तरफ से मिले, जो कि सवाल जवाब होते हैं प्रश्नकाल में। दूसरी बात कि विश्वास मत भी प्राप्त करना है सरकार को इस दौरान। तो ये सबसे बड़ा कारण है कि मुझे लगता है कि सरकार ने यह तय किया है कि एक बार विस्तार हो जाए, सारे मंत्री शपथ ले लें, फिर विभागों का बंटवारा कर दिया जाए। हालांकि विभाग का जो बंटवारा नहीं हुआ है उसको लेकर तमाम तरह की चर्चाएं चल रही हैं। कहा जा रहा है, मीडिया में ही चर्चा चल रही है, कहा जा रहा है कि विभागों को लेकर आपसी खींचतान है। पर जो भी कारण हो, एक जो कारण मैं बताने जा रहा हूं कि क्यों ये ऐसा कहा जा रहा है। हर बार जब भी मंत्रिमंडल का गठन होता है, गृह विभाग को लेकर सबसे ज्यादा चर्चाएं रहती है। जो भी सहयोगी दल शामिल होते हैं सरकार में, गठबंधन में, उनकी तरफ से ये कहा जाता है कि भाई गृह विभाग हमें दे दीजिए। लेकिन बिहार के इतिहास में अगर देखें तो कभी भी गृह विभाग मुख्यमंत्री के अलावा किसी के पास नहीं रहा है। शुरू से, कांग्रेस के जमाने से, बीच में मिलीजुली सरकार एक बार बनी थी, तब रामानंद तिवारी, स्वर्गीय रामानंद तिवारी पुलिस मंत्री बनाए गए थे। वो भी पूरी तरीके से गृह विभाग नहीं कहा जाएगा।
लालू प्रसाद यादव ने भी अपने पास ही गृह विभाग रखी, राबड़ी देवी ने भी अपने ही पास गृह विभाग को रखा था और nitish kumar पिछले 19 सालों से अपने ही पास इस विभाग को रखे हुए हैं। तो इस बात को लेकर चर्चा चल रही है कि क्या गृह विभाग को लेकर ही खींचतान चल रही है, जिसकी वजह से अभी तक मंत्रिमंडल में मंत्रियों के विभागों का बंटवारा नहीं किया गया। पर इस तरह की कोई सूचना आधिकारिक तौर पर सामने नहीं आई है। और विभाग को लेकर देखिए, दो ही विभाग सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण होते हैं बिहार में, एक तो गृह विभाग और एक सामान्य प्रशासन, जिसमें प्रशासनिक जो तबादले होते हैं, और गृह विभाग जो हो गया वो पुलिस महकमे से जुड़ा हुआ, डीजी से लेकर और सिपाही तक गृह विभाग के अंतर्गत आए। तो निश्चित तौर पर और सामान्य प्रशासन में सारे जो विभाग आ गए जिसका ट्रांसफर पोस्टिंग जिसके विभाग के जरिए किया जाता है। तो कुल मिलाकर जो स्थिति है वो ये है कि मंत्रिमंडल का विस्तार होने वाला है और मंत्रिमंडल के विस्तार के बाद ही मुझे लगता है कि विभागों का बंटवारा भी हो जाएगा। जाहिर तौर पर BJP की तरफ से जो उनके नेता हैं वो इस बात को, इस मंसूबे को पाले हुए हैं कि गृह विभाग आ जाए तो हम जो है बिहार से अपराध खत्म कर देंगे। पर हम कह सकते हैं कि गृह विभाग जो है बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है। हाँ, शिक्षा विभाग और वित्त विभाग को लेकर कुछ अदला बदली हो सकती है, बाकी तो विभाग बटा हुआ है बिहार में, पहले से ही तय है, चाहे वो BJP साथ में रहे चाहे वो आरजेडी साथ में रहे, तो इसमें बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं है। पर सबसे बड़ी चुनौती ये जरूर है, मैं कहूँगा आखिर में, विश्वास मत प्राप्त करना, क्योंकि जो स्थिति है और जिस प्रकार की चर्चाएं चल रही हैं उसमें इस नई नवेली सरकार को काफी सावधान रहने की जरूरत है। आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए नमस्कार।